Welcome to Commerce Axis everyone. How are you all? आप लोगों की प्रिपरेशन कैसी चल रही है? होपफुली आप लोग सभी लोग अपनी जगह पर जहाँ पर भी हों अच्छे हों, क्योंकि आ, कुछ बीमारियाँ हैं जो बहुत तेज़ी से पूरे you know UP में फैल रही हैं, दिल्ली में फैल रही हैं, चारों तरफ हैं। तो अपने आप को उन बीमारियों से बचा कर रखने की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, क्योंकि अगर आप बीमार हो जाते हैं तो ऑब्वियसली जो टाइम आपको अपनी पढ़ाई में इन्वेस्ट करना चाहिए आप कहीं और इन्वेस्ट कर रहे होंगे, है ना। तो इसीलिए आपको अपना ख्याल बहुत ज़्यादा रखना पड़ता है while you are preparing for any exam, right, ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं हो। और जब ये एक बार बीमार हो जाते हैं तो काफ़ी टाइम तक रहता ही है बॉडी में, उतनी अच्छे से आपकी पढ़ाई नहीं हो पाती है। So this is our second class of idiom and phrases. First class में हम ऑलरेडी कितने कर चुके हैं, 25। आज भी 25 होंगे, थर्ड क्लास में भी 25 एंड फोर्थ क्लास में भी 25, 25, तो टोटल 50। मतलब टोटल हमारा टारगेट है 100 ईडियम एंड फ्रेजेस करने का, ठीक है। तो बीच, बीच में 2 दिन का गैप हो गया because I was not feeling well, तो दैट्स फाइन, हो जाता है, I am a human, ठीक है। So let's start without wasting your time. I will start the class. So here it is. Costs an arm and a leg. बहुत महंगा, वेरी एक्सपेंसिव। मतलब किसी को भी कोई भी चीज़ बहुत महंगी पड़ जाती है तो आप बोलेंगे it cost me an arm and a leg, ठीक है। Do something at the drop of a hat. पहले से योजना बनाना, बनाना बिना कुछ करे। Do something without having plan beforehand. Do something at the drop of a hat, मतलब इस तरीके से याद कर सकते हो कि पगड़ी मतलब जब गिर गई तब आपने कुछ किया, समझ रहे हो आप। मतलब आपको तरीके पता होने चाहिए कि किस तरीके से आप उन जो आपके इडियम्स हैं आपको किस वे में याद करके रखने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से याद कर सकते हो आप। ये कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आप लोगों को इस चीज़ में? अगर है तो आप ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है बहुत बारी कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और किसी भी चीज़ से कोई भी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो, ताकि मैं आपको वो चीज़ क्या करूँ, सॉर्ट आउट कर सकूँ, ठीक है। Don't count your chickens before they hatch. कुछ अच्छा होने पर तब तक भरोसा ना करें जब तक कि वह ना हो जाए। Don't count on something good happening until it's happened. तो इसका मतलब वही हो गया ना कि मुर्गी के अंडे जब तक मतलब आपको हैच नहीं करती मुर्गी तब तक उस पर ना भरोसा करें।
ठीक है। Every cloud has a silver lining, अच्छी चीजें बुरी चीजों के बाद आती हैं। Good things come after bad things, मतलब बादलों में बोलते हैं ना सिल्वर लाइनिंग होना कि, अ, हर एक बुरे का वक्त के बाद एक अच्छा वक्त आता है। बादल आते हैं लेकिन फिर वो दुख के बादल चले भी जाते हैं। ठीक है, तो आप जो इस तरीके से हिंदी में बोलते हैं ना दुख के बादल आना, तो उस वे में याद कर सकते हैं कि अ, जो क्लाउड्स आए हैं तो मतलब कुछ नेगेटिव है, बुरा है। Give someone the cold shoulder, किसी को अनदेखा करना, इग्नोर समवन। ये तो आपको इस तरीके से याद रखना पड़ेगा कि किसी को इग्नोर करना, कोल्ड शोल्डर देना मतलब इग्नोर करना। Good things come to those who wait, धैर्य रखना, बी पेशेंट। हमेशा ही यही होता है, ये तो आप मतलब पढ़ते ही, सेंटेंस पढ़ते ही जान लेंगे कि अच्छी चीजें क्या होती हैं। गुड थिंग्स टेक टाइम, और जब, अ, अच्छी चीजों को होने के लिए टाइम लगता है और जो इंसान उस टाइम तक वेट कर सकता है तो उसी को वो मिलता है, राइट। अब आपको वेट करने के लिए क्या चाहिए, पेशेंस चाहिए होते हैं। तो इस वे में आप ये याद करेंगे। Alright, next, he is the chip of the old block. पुत्र पिता के समान होता है, the son is like the father. ठीक है, he is a chip of the old block, पुरानी ही ब्लॉक का एक नया चिप। इग्नोरेंस इज ब्लिस, बेहतर होगा कि आप ना जाने, you are better off not knowing. ये तो आपने बहुत सुना ही होगा होपफुली, क्योंकि इग्नोरेंस इज, uh, ब्लिस मतलब आप किसी को हर चीज को मतलब जो आपको लगता है कि दुख देती है, आप जितना उसको इग्नोर करेंगे वो उतना आपके लिए खुशदाई है, सुखदाई है एक्चुअली, खुशदाई। It takes one to know one, तुम मेरे जैसे ही बुरे हो, you are the just as bad as I am. तो मतलब जैसे को तैसा ही पहचानता है, ठीक है। It's raining cats and dogs, बहुत बारिश होना, इट्स रेनिंग हार्ड। ठीक है, एक और चीज इसमें याद रखेंगे, इट्स रेनिंग, यहाँ पे कई लोग बोल देते हैं लाइक कैट्स एंड डॉग्स, वो नहीं बोलना है, और कहीं पे भी हो तो वो गलत होता है, ठीक है। यहाँ पे लाइक नहीं आएगा, it's raining cats and dogs, सिर्फ इतना है।
लिव एंड लर्न, गलती करना, I made a mistake. Live and learn, of course ये इस तरीके से याद कर सकते हैं आप, आप जी रहे हैं और लर्न कर रहे हैं। तो आप लर्न किससे करते हैं? आप लर्न करते हैं मिस्टेक से, गलती से, चाहे वो आपकी हो या किसी और की हो। ठीक है, लोग ज्यादातर अपनी ही गलतियों से सीखते हैं। So I made a mistake मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे। Once in a blue moon, शायद ही कभी, rarely. Once in a blue moon, देखिए ब्लू मून कभी कभी निकलता है, कभी ही निकलता है, तो इसीलिए once in a blue moon. आप लोग अपनी जो शेड्यूल बनाते हैं उसको, उसको फॉलो करते हैं once in a blue moon. Play devil's advocate, विरोध करने के लिए, सिर्फ तर्क के लिए। To argue the opposite just for the sake of argument. Play devil's advocate, अभी समझ आया इसका मतलब क्या हुआ कि आप किसी का, अ, मतलब कुछ आर्ग्यू कर रहे हैं किसी ऑपोजिट टीम से, इसलिए क्योंकि आपको सिर्फ आर्ग्यूमेंट करनी है। ठीक है। रेन ऑन समवन्स परेड, विरोध करने के लिए सिर्फ तर्क करने। टू स्पॉइल समथिंग। अच्छा, ये जो है इसका ही ये हो गया है तो ये गलत है, इसको आप ठीक कर लेंगे। टू स्पॉइल समथिंग मतलब, अ, किसी को कि-, कोई चीज बिगाड़ देना। रेन ऑन समवन्स परेड मतलब किसी की कोई चीज हो रही है और आप जाके उसको बिगाड़ दें, तो किसी और की जो चीज थी वो खराब कर देना। Slow and steady wins the race, विश्वसनीय गति से अधिक महत्वपूर्ण है। Reliability is more important than speed. जो धीरे और अच्छे से धीरे से काम करते रहते हैं वही जीतते हैं। ये तो आपको खरगोश और रैबिट की एक जो टर्टल और रैबिट की स्टोरी है वो तो पता ही होगा। जो उसमें खरगोश होता है वो अपने आप को बहुत शो ऑफ करने की कोशिश कर रहा होता है कि मैं तो बहुत फास्ट दौड़ता हूँ, मैं तुमसे जीत जाऊंगा। लेकिन जो उसमें कछुआ होता है, टर्टल होता है, वो बोलता है कि ठीक है, फिर भी वो उससे रेस लगाने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन वो धीरे धीरे चलते चलते रेस जीत जाता है। तो अपने ऊपर जो विश्वास है वो रखना बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ को पाने के लिए। उस, आपकी स्पीड मैटर नहीं करती है। तो मैं हमेशा ही बोलती हूँ आप लोगों को कि आप का जो भी लेवल है, जो भी आपको लगता है कि आपसे नहीं हो रहा है, तो आप अपने आप को टाइम दीजिए और धीरे धीरे उस चीज़ को लर्न करते रहिए, है ना, प्रैक्टिस करते रहिए। एक ना एक दिन आपको वो चीज़ें ज़रूर आ जाएंगी, चाहे फिर वो कुछ भी हो लाइफ में। आप एक बार ये सोच लेते हैं कि मैं ये करूँगी और आप थोड़ा थोड़ा उस चीज़ में क्या करते रहें, एडअप करते रहें, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। स्पिल द बीन्स, रहस्य दे देना, गिव अवे अ सीक्रेट, मतलब अपना जो भी आपने एक प्लान जो भी बनाया हो उसको उधेड़ देना। ऐसा बोलते हैं ना कि तो आपने तो सब सबके सामने सब कुछ जाके उधेड़ दिया, तो वैसे ही spill the beans. Take it with a grain of salt, ज्यादा गंभीरता से ना लेना, don't take it too seriously. किसी भी चीज़ को मतलब उसी तरीके से लेना जैसे कि थोड़ा बहुत मतलब लाइटली। हर चीज़ के लिए कई लोग होते हैं ना सीरियस हो जाते हैं, तो हर चीज़ को सीरियसली नहीं लेकर थोड़ा लाइटली ले लेना। The ball is in your court, अपना निर्णय, इट्स योर डिसीजन। मतलब अब आपके पाले में जो बॉल है, अब आपको डिसाइड करना है कि आपका क्या डिसीजन होगा। समझ रहे हैं आप, आपका निर्णय क्या होगा। You are the one who is at a position where you can take a decision. ठीक है। The early birds get the worm, सबसे पहले आने वाले लोग को सबसे अच्छी चीजें मिलेंगी। The first people who arrive will get the best stuff. तो ये तो आप जैसे ये पढ़ेंगे आपको तो नेचुरली पता चल जाएगा, जो चिड़िया अपने घोंसले से सबसे पहले उड़ जाती है उसी को सबसे पहले जो वॉर्म्स होते हैं वो मिलते हैं। तो इसका मतलब वही हुआ ना कि आप सबसे पहले कहीं पर जाएंगे और जो भी वहां पे सबसे अच्छा होगा वहां का वो चीज़ आपको मिल जाएगी। ठीक है। The elephant in the room, बड़ा मुद्दा जिस समस्या से लोग परहेज कर रहे हैं। The big issue, the problem people are avoiding. White मतलब एलिफेंट इन द रूम का मतलब होता है कि कोई भी आपके कमरे में, जैसे कि ये समझ लीजिए हाथी है, ठीक है, लेकिन आप जो हैं ये इंसान हैं जो इस हाथी को इग्नोर किए ही जा रहे हैं, और ये हाथी जो आपके कमरे में रखा हुआ है इसकी वजह से पूरा क्या है आपका स्पेस कवर हो गया है, आपके पास और चीज़ें रखने का आ, वो नहीं है, क्या नहीं है, स्पेस नहीं बची है, लेकिन आप तब भी इसको यहाँ पे बनाए हुए हैं क्योंकि आप इसको अभी डील नहीं करना चाहते हैं या कोई भी प्रॉब्लम है लेकिन इसको अवॉइड किए जा रहे हैं। ठीक है, और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आपके लिए।
Throw caution to the wind, जोखिम लेना, टेक अ रिस्क। ये तो आपको ऐसे ही याद करना पड़ेगा कि आंधियों से लड़कर ही आप क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो आंधियों से जब आप क्या करते हैं, लड़ते हैं, तभी आप आगे बढ़ते हैं। तो जोखिम लेना, रिस्क लेना, ऑब्वियसली आप आंधियों से लड़ रहे हैं तो रिस्क ही ले रहे हैं आप। There is a method to do his madness. पागल लगता है लेकिन वास्तव में चतुर है। He seems crazy crazy but actually he is clever. अपने ही धुन में जो लोग काम करते रहते हैं पागलों की तरह, उनका एक जुनून जो होता है, उस मैडनेस की बात हो रही है। वैसे वाले पागलपंती की मतलब कि एकदम ही मेंटल है, वो वाला मेंटल नहीं, उस मेंटल मैडनेस की बात हो रही है। जो जुनून होता है उसके लिए आप मतलब अपने आप पर ध्यान नहीं देते, या आप किस तरीके से दिख रहे हैं उस पर कोई वो नहीं, आप किस तरीके से बोल रहे हैं उस पर कोई नहीं, किस वे में लगे हुए हैं, दिन रात लगे हुए हैं, समझ रहे हैं, उस मैडनेस की बात हो रही है, उस जुनून की बात हो रही है यहाँ पर। You can't have your cake and eat it too. आपके पास सब कुछ नहीं हो सकता। You can't have everything. So इसमें बोला गया है कि आप ही की केक हो और आप ही उसको खा रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता। You can't जज a book by its cover. यह व्यक्ति या वस्तु बुरी लग जा लग सकती है लेकिन अंदर से अच्छी है। This person और thing may look bad but it's good inside. तो मतलब ये तो बोलते ही किसी को भी सूरत से नहीं सीरत से पहचानो, है ना। तो कभी भी कई लोग ऐसा होता है कि चेहरे देखकर बात करते हैं, या फिर कोई भी और चीज़ हो कि आपको अच्छी दिख रही है तो ही लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। तो वही सूरत पे नहीं सीरत पे जाओ, ये मतलब है इसका। होपफुली ये क्लियर हो गया हो। तो ये बहुत बड़ी क्लास थी नहीं, क्योंकि मैंने आपको ट्वेंटी फाइव ही करवाने थे, तो मैंने ज़्यादा टाइम लिया नहीं, मैंने जल्दी जल्दी आपको ये करवा दिया। आप जितने भी करवाए हैं ट्वेंटी फाइव, ये लास्ट है, तो आप इसको बहुत अच्छे से क्या करेंगे, मेमोराइज करेंगे और हमेशा के लिए और अपने पास रखेंगे। और दूसरी बात है, इसको बार बार क्या करते रहेंगे आप, रिवीजन करते रहेंगे। ब्रेक द आइस, लोगों को अधिक सहज महसूस कराएं। Make make people feel more comfortable. Break ice करते हैं जैसे कोई आपसे फर्स्ट टाइम मिला, ठीक है, और वो आपसे बात नहीं कर पा रहा, अनकंफर्टेबल है, थोड़ा हेजिटेट है बात करने में, तो आप कुछ भी ऐसा पूछें उससे कि आप कहाँ से हैं, आपकी हैबिट्स क्या हैं, आपकी हॉबीज़ क्या हैं, आप क्या करना पसंद करते हैं, क्या पढ़ते हैं आप, कहाँ तक पढ़े हैं, जो भी ब्ला ब्ला जो भी है। तो वो मतलब उसको एक बार ही कंफर्टेबल करना, उसके बाद जो भी अपने नॉर्मल टॉक्स पे आ जाना, तो वो होता है ब्रेक द आइस।
होपफुली आपको ये 25 आज के जो ईडियम एंड फ्रेजेस थे वो समझ आए हों, क्लियर हुए हों, और जो मैंने थोड़ा बहुत बताया है आपको उससे आपको हेल्प मिले कि किस तरीके से हमें मेमोराइज करने हैं सारे। ठीक है, तो अभी तक आपको कितने ईडियम एंड फ्रेजेस मिल चुके हैं? कितने मिल चुके हैं? 50। ठीक है, तो ये 50 आप अच्छे से अपने क्या कर लेंगे, आप पढ़ के याद रखेंगे बहुत बढ़िया तरीके से, ताकि आप भूलें नहीं। अब आपको नेक्स्ट टू क्लासेस में 50 और मिलेंगे, आपको वो भी याद करने हैं। और आज टेस्ट है आपका, उसके लिए होपफुली आपने जो मैंने बोला था वॉइसेस एंड नरेशन का, वो आपने सारी क्लासेस देख ली हों दोनों की, और आज आप टेस्ट के लिए तैयार हों। So thank you so much for watching me here on Commerce Axis. और अगर आज आप फर्स्ट टाइम हैं इस चैनल पे, then please do like, share and subscribe this channel Commerce Axis, where we are providing you UPPCL batch of commerce and English for free of cost. ठीक है, तो आप लोग क्या करना है, आपको सिर्फ सब्सक्राइब करना है और आपको ये सारी videos free of cost available होंगी। So thank you so much guys.